लेटेश्ट ख़वरों के अप्डेट सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें गजब समाचार हिंदी यूट्यूब चैनल और दवाएं बैल आइकन नमस्कार आप देखरें गजब समाचार गंतंतर दिवस के उपलक्ष में राम जान की संस्था नई दिल्ली द्वारा तपसिला जीत आदिवासी प्रकट सैनिक क्रिसी विकाश सिल्प केंदर हुगली पस्चिम बंगाल के सहयोग से एंडी एंसी कनवेर से सेंटर नई दिल्ली में आर जैस वंदे मात्रम तू का किया गया इस मौके पर विभिन चेत्रों में उत्विष्ट योगदान देने वाले लोगों को सम्मानित किया गया इस मौके पर विभिन स्कूलों के बिद्यार्थों के लिए कीउच परतियोगिता और इनाम का संचालन वरिष्ट प्रसारन कर्मी पार्थ सार्थी थपलिया द्वारा किया गया इस मौके पर मुख्य अति थी जिन्दा शहीद MS विट्टा जी ने लोगों को राष्टवाद के महत्व को बताया और समाज में सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने की लोगों से अपील की साथी उन्होंने ये भी कहा कि RGS VANDे मातरम 2 जैसा कारिकरम सकरात्मक सोच को देश के जंजन की सोच बनाने उतप्रेरक का का म करेगा आज भी बन्दे मातरम नारे के रूप में परियोग करने से ही राष्ट प्रत्यब्रहतिक प्रतिप्रेम उमरता है वंदे मातरम को टीम आर रियस ने अपनाया ये अच्छी बात है आज भी वंदे मातरम हम सभी लोग एक दूसरे को मिलन जुनने के वक्त बोलते हैं उन्होंने ऐसा कहा उन्होंने यह भी कहा कि आप दिल से वंदे मातरम को कहते हैं तो आपके अंदर एक अलग सकरात्मक उर्जा का विकास होता है इस अपसर पर कारिक्रम के विशिष्ट अतिथी और मुख्य वक्ता NDMC के उपाध्यक स्री करंग सिंतवर ने सकरात्मक के माध्यम से समाज के दिकास की बात कही उन्होंने कहा कि पत्रकारों के आसमाईख निधन होने पर शहीद का दर्जा दिलाने की वो पूरा कोशिश करेंगे कारिक्रम के विशेश अतिथी शहीद चंद सेखर अजाद के पाउतर स्री अमीत अजाद जी ने कारिक्रम का समापन किया और अपने संबोधर में नई PDC शहीदों के सपनों का भारत बनाने की अपील की उन्होंने कहा किसा करात्मक सोच वाले बंदे मात्रम में वो शक्ति है जो भारत को एक वारत पुनह विश्व गुरू बना सकती है उनके गाय देश भक्ति गीतों ने टीम RJS में विर्रस का संचार किया तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक करें, शेर करें एवं कॉमेंट कर आप अपनी राइदेना ना भूशे चुले को पहन सिवाजी खेले अपनी चान दे, जिसे पहन जासी की रानी विटकैं अपनी आन पे आज तुसी को पहन के निकला, पहन के निकला, ओ मस्तो का डॉला मेरा रंगते बसंती चोला, आए रंगते बसंती चोला